कल आरटीआई के माध्यम से अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी का चेहरा उजागर हो गया था कि किस प्रकार से 100 करोड़ रुपए वक्फ बोर्ड पर उड़ाए गए, खर्च किए गए और उसमें से बासठ करोड़ रुपए केवल एक वर्ष में खर्च किए गए। अब एक और आरटीआई का खुलासा सामने आया है कि किस प्रकार से मस्जिदों के इमामों और मुअज्जिन को 31 करोड़ रुपए सात वर्षों में दिए गए सैलरी के नाम पर, सैलरी बढ़ाने के नाम पर, और उसमें से केवल पिछले दो वर्षों में 19 से 21 के बीच 20 करोड़ रुपए दिए गए। मतलब एक तरफ तो आशा वर्कर की सैलरी के लिए पैसा नहीं था, DDU कॉलेज में और उनके टीचर्स के लिए पैसा नहीं था, तेरह हजार बच्चों को एससी एसटी ओबीसी बच्चों को कोचिंग देने के लिए पैसा नहीं था, यमुना जी को साफ करने के लिए पैसा नहीं था, जिसकी वजह से छठ पूजा पर प्रतिबंध लगाया गया है घाटों पर, और एक तरफ दिवाली के फटाके जलाने पर हिंदुओं पर प्रतिबंध लगाया गया, परंतु इमाम और वक्फ बोर्ड के लिए फंड भरपूर था। यही असली चेहरा है आम आदमी पार्टी का। ये आम आदमी पार्टी दरअसल बताना चाहती है कि चलानी है वोट बैंक की दुकान, इसलिए करो हिंदू आस्था का कभी अपमान और कभी बनो तुष्टिकरण के भाईजान और गाओ अपीजमेंट का गान। और इसी अपीजमेंट के गान के चलते आपने देखा है कि किस प्रकार से गोपाल इटालिया हो, राजेंद्र पाल हो, इन्होंने हिंदू आस्था का मजाक उड़ाया, किस प्रकार से अरविंद केजरीवाल ने राम मंदिर का विरोध किया, स्वस्तिक चिन्ह का मजाक उड़ाया, और आज केवल चुनाव आए हैं तो सुझाव दे रहे हैं मां लक्ष्मी और गणेश जी को लेकर, परंतु असली चेहरा उनकी सरकार का तुष्टिकरण का है, ये सामने निकल कर आया है। ये एएपी का मतलब आम आदमी पार्टी नहीं और अपीजमेंट वाली पार्टी है। और मियां केजरीवाल को बताना चाहिए कि 100 करोड़ वक्फ पर खर्च, 31 करोड़ इमामों की सैलरी पर खर्च, क्या ऐसा पैसा किसी हिंदू संस्थान, हिंदू पंडित को, सिख ग्रंथी को दिया गया?